घेल्थ का मतलब वेलनेस का मतलब ज़्यादा तर हम लोग समझते हैं अपनी बॉड़ी को लेकर कि हमारी बॉड़ी कितनी अच्छी है, कितनी अच्छीustain में है, कितनी जीदा स्वस्त है लेकिन एक इंसान के जीवन में health के माईने सिर्फ body तक नहीं होते बलकि health हमारी life की हर dimension का, हर आयाम का हिस्सा होती है तो आज हम आपको बताएंगे के health कितने प्रकार की होती है और वो हमारे जीवन के किन हिस्सों को नियंतरित करती है इमोशनल हिल्थ आपकी feelings के बारे में होती है कि आपकी feelings, आपके emotions आपके कितने control में है, आपके कितने नियंतरण में है आप चाए वो कोई भी emotion हो, चाए वो दुख हो, सुख हो, क्रोध हो, कोई भी emotion क्यों ना हो नमबर टू, spiritual health spiritual health का मतलब यहाँ पर यह बिल्कुल भी नहीं है कि आप कोई से धर्म से है spiritual health का मतलब यहाँ पर यह है कि आप cosmic energy जो ब्रहमान की शक्ती होती है आप उससे कितने connected है, आप कितने ज़्यादा conscious है, कितने ज़्यादा aware है नमबर टू, intellectual health intellectual health होती है आपकी creativity के बारे में, आपकी skills के बारे में, आपकी सोच के बारे में, आपकी विचार के बारे में, आपके mindset के बारे में नमबर फो, occupational health occupational health होती है कि आप जिस career में है, आप जिस job में है, आप जो भी काम करते हैं, आप जो भी profession में हैं आप उससे कितने ज़्यादा satisfied हैं फिजिकल हेल्थ होती है आपकी body के बारे में क्या आपकी body healthy है या नहीं इसमें body से related सब कुछ आता है आपकी body की movement, आपके joints की health, आपके organs की health शोशल हेल्थ शोशल हेल्थ का मतलब बहता है कि आपके connection, आपके relations कितने healthy हैं जो लोग आपके close हैं, उनसे आपके relations कितने अच्छे हैं अब चाहे वो friends हो, चाहे वो family हो, चाहे वो business partners हो, चाहे वो colleagues हो 7. Financial health Financial health होती है आपके पैसे के बारे में कि आप अपने पैसे को कितना अच्छे से manage करते हैं अब चाहे वो पैसा कमाना हो, चाहे वो पैसा खर्च करना हो और कितना पैसा आपके backup में पड़ा है, reserve में पड़ा है ताकि आपको financially कभी भी कोई दिक्कत ना हो वैसे हमने एक video बना है financial health के बारे में, financial freedom के बारे में उस video का link मैं यह ओपर I button में डाल दूँगा, तो आप click करकर देख सकते हैं उसमें हमने वो बाते होता ही है, जो कि बहुत सारे millionaires और billionaires follow करते हैं तो अगर आप वो video देखेंगे, तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा तो यह होती है हमारी seven dimensions of health, यानि की health के wellness के साथ आयाम तो उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंदा है, अगर आपको वीडियो पसंदा है तो वीडियो को like कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए, thank you very much आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद